Hello guys, SK11 EXPERT channel में आपका स्वागत करता हूं। तो आज की इस वीडियो में मैं यहां पर बात करने वाला हूं जो आपको BDWE versus SAW-E के बीच में, यानी कि जो आपको Bangladesh women emerging versus South Africa women emerging के बीच में यहाँ पर जो ओडीआई मैच खेला जाता दिखेगा आपको, उसके बारे में मैं आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। तो ये दूसरा ओडीआई होगा दोनों टीम्स के बीच में। पहले ओडीआई में क्या हुआ, यहाँ पर जो बांग्लादेश वुमेन की टीम है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि उनकी जो मेन टीम है वो इस टूर्नामेंट में खेल रही है। भले ही इमर्जिंग का नाम दिया गया है, लेकिन जो बांग्लादेश की नेशनल टीम रहती है उनके ही सभी प्लेयर्स यहाँ पर खेल रहे हैं। और वहीं जो साउथ अफ्रीका की इमर्जिंग की टीम है उनके यहाँ पर यंग प्लेयर्स खेल रहे हैं। कुछ ऐसे भी प्लेयर्स खेल रहे हैं जो कि नेशनल टीम के लिए भी खेलते हैं, लेकिन यहाँ पर स्ट्रॉन्ग टीम बांग्लादेश ही है तो उनके ही ज़्यादा जीतने के चांसेस हैं, तो आप उनको ही ज़्यादा फेवर करने की कोशिश करिएगा। तो चलिए पहले मैच के हम परफॉर्मेंस पहले देख लेते हैं दोनों टीम्स की। तो ये बांग्लादेश वुमेन इमर्जिंग का पहले मैच का बैटिंग परफॉर्मेंस देख सकते हैं, जिसमें ओपनिंग करने आई थी मुर्शिदा खातून, जिन्होंने 36 किए। उसके अलावा समीमा सुल्ताना जो कि विकेट कीपर है टीम की, उन्होंने 34 किए। निगर सुल्ताना जो कि टीम कैप्टन है, उन्होंने मात्र 2 किए, लेकिन ये कमाल की बैट्समैन है, अब इनका ध्यान रखिएगा। बांग्लादेश वुमेन की सबसे मेन बैट्समैन यहाँ पर निगर सुल्ताना ही है, तो इनका आप ध्यान रखिएगा। फरगना हक 72 इन्होंने किए, ये भी सेकेंड बेस्ट बैट्समैन है सुल्ताना के बाद बांग्लादेश वुमेन की टीम में, इसलिए ये अच्छा खेली। लेकिन सुल्ताना भले ही पहले मैच में अच्छा नहीं खेली, लेकिन बहुत अच्छी बैट्समैन है, उनका आप ध्यान रखिएगा। रुबाना अहमद टीम की सबसे मेन ऑलराउंडर, उन्होंने 13 रन किए। रितु मोनी उन्होंने 11 किए, सलमा खातून ने 0 किए और यहाँ पर नाहिदा अख्तर ने भी 0 किए। वहीं पर बॉलिंग परफॉर्मेंस आप देखेंगे बांग्लादेश वुमेन का तो बहुत अच्छा था। सलमा खातून जो कि बहुत अच्छी ऑफ स्पिनर है, काफ़ी एक्सपीरियंस है बांग्लादेश के लिए, जो अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था रिसेंट वाला, उसमें कैप्टनसी भी की थी, उन्होंने 3 विकेट लिए। 2 विकेट मिला जहानारा आलम को, जो कि टीम की सबसे मेन फास्ट बॉलर है और टी ट्वेंटी में तो अच्छी बैटिंग भी कर लेती है, लेकिन ओडीआई में इनको बैटिंग करने का कम ही मौका मिलता है। रुमाना अहमद ने 2 विकेट लिए और 2 विकेट संजीदा अख्तर को मिला, जो कि एक नई प्लेयर है मेरे हिसाब से। वहीं साउथ अफ्रीका वुमेन इमर्जिंग की आप देखेंगे बैटिंग परफॉर्मेंस, तो एंड्रयू स्टेन ने 41 किए, ओपनिंग करने आई थी रॉबिन सर्ल के साथ जिन्होंने 15 किए। क्रिस्टी थॉम्सन ने 13 किए, 16 किए एने बॉस ने, उसके अलावा सिनलो झपटा ने 8 किए, फायर टूनिक्लिप ने 7 किए, ले जॉन्स ने 10 किए और एंड्रूस ने 1 किया और 0 किए यहाँ पर जेड डे फिगुराडियो ने। वहीं पर बॉलिंग परफॉर्मेंस आप देखेंगे तो जेड के नाम 1 विकेट, 3 विकेट जेन विंस्टर के नाम, 1 विकेट ली जॉन्स के नाम, एंड्रूस के नाम 1 विकेट और 1 विकेट टूनी क्लिप के नाम। तो यहाँ पर जो साउथ अफ्रीका वुमेन की तरफ से जो यहाँ इंपॉर्टेंट कुछ प्लेयर्स हैं, यहाँ पर है एंड्रू स्टेन, जो कि मेरे हिसाब से साउथ अफ्रीका नेशनल टीम के लिए ज़्यादा नहीं बट कुछ मैचेस खेली है। उसके अलावा एनी बोस जो कि अभी रिसेंट में इन्होंने डेब्यू किया था इंडिया के खिलाफ सीरीज़ में, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा था इनका बैटिंग बॉलिंग दोनों के साथ, तो ये इंपॉर्टेंट बन जाती है। सिनलो झपटा भी नेशनल टीम में खेलती है, तो ये भी इंपॉर्टेंट बन जाती है। टूने क्लिप भी खेल चुकी है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और जो प्लेयर्स हैं वो सभी यंग है, तो उन पर आप ज़्यादा ध्यान नहीं दीजिएगा। आप ध्यान दे सकते हैं जो जिन प्लेयर्स ने पहले मैच में अच्छा परफॉर्म किया है उन सब पर, लेकिन ज़्यादातर प्लेयर्स जो साउथ अफ्रीका वुमेन इमर्जिंग के हैं वो काफ़ी यंग है और उनके स्टैट्स मिलना बहुत मुश्किल है। अब मैं आपको यहाँ पर जो बांग्लादेश वुमेन की टीम है उनका मैं आपको ओडीआई का स्टैट्स दिखा देता हूँ। तो ये ओडीआई का फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देख सकते हैं। इसमें आपको जो ज़्यादातर प्लेयर्स खेलने वाले हैं बांग्लादेश की तरफ से उनका आपको स्टैट्स मिल जाएगा। ये बैटिंग का आप देख सकते हैं, जैसे मैं एग्जांपल में बता रहा हूँ, यहाँ पर फरगना हक सैंतीस मैचेस खेली है ओडीआई की, सेवन थ्री टू रन है उनके। उसके अलावा उन्होंने सिक्सटी नाइन के उनका हाईएस्ट स्कोर है और ट्वेंटी वन का एवरेज है। वैसे ही आप यहाँ पर देख सकते हैं निगर सुल्ताना के स्टैट्स है, उसके अलावा रुमाना अहमद का है, सालमा खातून का है। तो इनमें आपको कुछ प्लेयर्स के यहाँ पर जो कि बांग्लादेश के लिए नेशनल में ओडीआई मैचेस के लिए उनके स्टैट्स मिल जाएंगे। ये बॉलिंग का है तो आप इसमें भी यहाँ पर आपको मैक्सिमम प्लेयर्स के स्टैट्स मिल जाएंगे और कुछ प्लेयर्स जो पिछला मैच नहीं खेले थे उनके भी आपको स्टैट्स इसमें मिल जाएंगे। तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बन सकता है। अब चलिए हम अपनी टीम डिस्कस करते हैं। पहले आते हैं हम विकेट कीपर सेक्शन पर। तो यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है, समीना सुल्ताना और सिनलो झपटा। समीना सुल्ताना का नेशनल में परफॉर्मेंस बहुत ख़राब रहा है, लेकिन यहाँ पर ओपनिंग करने आई थी पिछले मैच में और अच्छा खेल कर गई। स्मॉल लीग में यही हम मेरे हिसाब से आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। सिनलो झपटा कैप्टन है टीम की और नेशनल में भी साउथ अफ्रीका के लिए खेली है, कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है, लेकिन फिर भी आप जीएल में ट्राई कर सकते हैं क्योंकि यह नेशनल में साउथ अफ्रीका के लिए खेली है। उसके अलावा बैटिंग सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर फरगना हक, निगर सुल्ताना और एफ टू ने क्लिप के साथ मैं यहाँ पर जा रहा हूँ। सुल्ताना को मुझे पता है बहुत कम लोग ट्राई कर रहे हैं, उनकी जगह पर स्टेन को सभी लेंगे, आप भी ले सकते हैं, लेकिन मैं सुल्ताना के साथ हूँ। वो काफ़ी एक्सपीरियंस है, उनका काफ़ी अनुभव मुझे लगता है इस मैच में वो अच्छा करेगी। अच्छी बैट्समैन है, कोई ख़राब नहीं है। मैंने अभी आपको स्टैट्स भी दिखाया, 25 के करीब का इनका ओडीआई का एवरेज भी है। तो मैं ले रहा हूँ, आपको नहीं लेना हो तो आप सेफ जाने के लिए स्टेन को ले सकते हैं। मुर्शिदा खातून का कुछ खास स्टैट्स नहीं है, जीएल में ही ट्राई करिएगा, ओपन आपको करते दिखेगी। और आर सील को भी आप जीएल में ही ट्राई करिएगा, ये भी आपको ओपन करते दिखेगी। ऑलराउंडर सेक्शन में रुमीना अहमद और एनी बोस को आपको लेना है, दोनों इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। रुमीना अहमद बांग्लादेश के सबसे मेन ऑलराउंडर है और ए बोस भी यहाँ पर साउथ अफ्रीका की सबसे मेन बैट्समैन है और वो पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर सकती है। तो दोनों इंपॉर्टेंट है, आप दोनों को लेकर जा सकते हैं। रितु मोनी आपके लिए जीएल की अच्छी पिक है, अच्छी ऑलराउंडर ये भी है। छठे सातवें नंबर पर बैटिंग और साथ में चार से पाँच ओवर आपको मीडियम फास्ट करके देगी, तो आप इनको जीएल में ट्राई कर सकते हैं।
और नीचे से यहाँ पर इन दोनों को मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा कि ये थॉमसन को जीएल में आप ट्राई कर भी सकते हैं, जो कि वन डाउन आई थी पिछले मैच में उन, लेकिन ज़्यादा आपको स्मॉल लीग में इन दोनों पर ध्यान नहीं देना है। बॉलिंग सेक्शन पर सलमा खातून, जहानारा आलम, जे विंस्टर, नाहिदा अख्तर और यहाँ पर एल जॉन्स के साथ मैं यहाँ पर जा रहा हूँ। खातून, आलम और यहाँ पर विंस्टर के साथ सभी आएंगे, लेकिन मैं अपना दो यहाँ पर डिफरेंशियल पिक ट्राई कर रहा हूँ। नाहिदा अख्तर अच्छी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है और अभी जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था उनमें उसमें भी इनका काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस था और इनका ओडीआई स्टैट्स भी अच्छा है, तो मैं इनको ले रहा हूँ क्योंकि बांग्लादेश फेवरेट है, इसलिए पिछले मैच में सात ओवर बॉलिंग इन्होंने की थी, तो मुझे उम्मीद है इस मैच में विकेट निकालेगी। और लास्ट प्लेयर का कॉल आपका रहेगा। मैं एल जोन्स को इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि ये सातवें नंबर पर बैटिंग भी कर रही है और साथ में बॉलिंग कर रही है, तो एक तरह से ऑलराउंडर का मुझे काम करके दे रही है, इसलिए मैं इनको यहाँ पर ट्राई कर रहा हूँ। आपके पास एम एंड्रूस भी ऑप्शन है जो कि आठवें नंबर पर बैटिंग करेगी और यहाँ पर एल जोन्स के से ज़्यादा यहाँ पर बॉलिंग आपको करती दिखेगी, तो आप उनको भी ले सकते हैं। और एक और प्लेयर एस अख्तर जो कि दो विकेट लेकर गई थी, आप इनको भी ट्राई कर सकते हैं आपको अगर लेना हो तो, और मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा। तो ये अभी के लिए हम मेरी टीम बन जाती है, जिसमें कैप्टनसी मैं रुमीना अहमद को दूंगा जो कि बांग्लादेश की सबसे मेन ऑलराउंडर है, और वाइस कैप्टनसी मैं सलमा खातून को दे रहा हूँ। आप इसमें चेंज कर सकते हैं, आपके लिए ए बोस सेफ ऑप्शन है कैप्टनसी की, और वाइस कैप्टनसी आप रुमीना अहमद को कर सकते हैं अगर आपको सेफ जाना है तो। लेकिन मैं बांग्लादेश वुमेन इमर्जिंग को फेवर कर रहा हूँ, इसलिए मैं उनके प्लेयर्स के साथ सीवीसी के साथ जा रहा हूँ। तो ध्यान रखिएगा, ये टीम आपके लिए मिनी ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी अच्छी बन सकती है और ग्रैंड लीग के लिए भी, लेकिन स्मॉल लीग में ये टीम रिस्की भी बन सकती है। आपको सेफ जाना हो तो आप अपना कैप्टन वाइस कैप्टन खुद का सिलेक्ट कर सकते हैं। ए बोस बहुत अच्छी ऑप्शन है, आप उनको डेफिनेटली कर सकते हैं, और एफ हक भी अच्छा खेली थी तो आप उनको भी ट्राई कर सकते हैं। जीएल में तो आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हैं एफ टू ने क्लिप को, जहानारा आलम को, ये इन दोनों को आप जीएल में और साथ में निगर सुल्ताना को भी जीएल में ट्राई कर सकते हैं। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। मैं अभी के लिए कैप्टनसी रुमीना अहमद और वाइस कैप्टनसी सलमा खातून के साथ जा रहा हूँ। आप प्लीज़ अपना चेंज कर सकते हैं, आपको जी आपको बोस को करना हो आप कर सकते हैं, आपकी ऑप्शन रहने वाली है। ये मेरी अभी के लिए टीम है, इसमें डेफिनेटली चेंजेस होने वाले हैं। जो आपको फाइनल टीम अपडेट मिलेगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, तो वहाँ पर आप ज्वाइन करना ना भूलें। इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक कर कर ज्वाइन कर सकते हैं। फाइनल टीम अपडेट मैं आपको वहीं पर दे दूंगा। तो गाइज़ आशा करूंगा आपके लिए वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपको ऐसा लगा हो मैंने आपकी थोड़ी भी हेल्प की हो टीम बनाने में, तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को भी ऑन कर सकते हैं ताकि आप आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। तो बहुत जल्द मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।